भाई एक रिपोर्टर है nayandeep, जो कि मुझे तो बहुत पसंद आता था, लेकिन लास्ट सीजन biggboss 17 पे वो अंकिता लोखंडे का ज्यादा ही थोड़ा you know press कर दिया था, क्योंकि अंकिता उनके घर से है, मतलब घर से इन द सेंस बहुत अच्छा बॉन्डिंग था। उसके बाद तो बहुत सारे पिक्चर वगैरह स्प्रेड हुआ तब पता लगा, जिसकी वजह से मेरे साथ साथ बहुत लोग थोड़ा सा ऑफेंड हो गए थे nayandeep का। लेकिन ये बात तो बोलना पड़ेगा भाई, ये जो जर्नलिस्ट है nayandeep, इनको बहुत टाइम बहुत लोगों से सुनना पड़ा। फिर से Ranvir Shorey को ऐसा कुछ सवाल पूछा nayandeep ने, जिससे रणवीर जो है बहुत तो ऑफेंड हो भी गए और साथ ही साथ ऐसे रिएक्ट किया भाई कि एक जर्नलिस्ट से आप ऐसे बात कर रहे हो, जर्नलिस्ट तो है ना वो nayandeep। लेकिन ये बात तो बोलना पड़ेगा भाई, nayandeep पे दम तो है, Ranvir Shorey को इतना बड़ा सवाल पूछ लिया, मतलब कैसे। लेकिन क्या हुआ है, nayandeep ने ऐसा क्या पूछा है, डेफिनेटली आप लोग थंबनेल देखकर आधा चीज तो समझ गए होंगे। nayandeep ने पूछा है Ranvir Shorey के ऊपर जो एलिगेशन है फिजिकल वायलेंस का, उसके वजह से, उसके बारे में। सो बेसिकली Pooja bhatt के साथ Ranvir Shorey का एक रिश्ता था, जिसके ऊपर Pooja bhatt ने एक एलिगेशन उठाया था कि Ranvir Shorey जो है फिजिकली वायलेंस किया है Pooja bhatt के साथ, उनको मारा पीटा है, इस सब का एलिगेशन उनके ऊपर था। तो इसी बात को उसने पूछा था। तो nayandeep का पूछने का ये कॉन्क्रीट डिटेल्स था कि पहले जब ये बोला तो Ranvir Shorey तो भाई क्या पूछ रहे हो, ऐसे बात मत करो, क्या पूछना है, क्या एक्सप्लेनेशन चाहिए, वो जैसे रूड है और ऊपर से उसको तो ट्रॉफी नहीं मिला और भी ज्यादा गुस्से में था। तो ऐसे गुस्से गुस्से में पहले तो उसने पूछा, तो उसमें Ranvir Shorey को nayandeep ने कहा कि आपने शो पे कहा था कि आपको जो इंडस्ट्री है वो गैंग अप किया है आपके अगेंस्ट पे, आपके अगेंस्ट पे गैंग अप कर रहा है, जिसकी वजह से आपको काम नहीं मिल रहा है इंडस्ट्री का। और हमने ये सुना था बोलते हुए कि आपको काम नहीं है और आपके इंडस्ट्री वाले जो है उसमें से कुछ लोग हैं जो आपके अगेंस्ट पे गैंग अप किए हैं। तो ये क्या रीजन है Pooja bhatt को, ये जो Pooja bhatt ने भी आपके ऊपर एक एलिगेशन दिया था कि आपने फिजिकल वायलेंस किया था उनके ऊपर, इसमें आपको क्या कहना है? तो आपको क्या लगता है भाई Ranvir Shorey जैसे इंसान इसमें आंसर दे देगा? बिल्कुल नहीं, उसने आंसर तो नहीं दिया। ऊपर से nayandeep को बोला अब हो गया चलो, मतलब इतना रूडली बिहेव किया, बंदा 52 इयर्स का है और पता नहीं जो लोग भी उनको सपोर्ट कर रहे थे बोल रहे थे कि सना मकबूल ऐसे रूडली बात कैसे कर सकता है। भाई अगर तुम्हें कोई बोलेगा इतना गंदी तरीके से, इतना रूडली, तो आप क्या करोगे, पूजा करोगे या आप सोचोगे भाई मुझे तो काम नहीं मिलेगा अगर इसके साथ मैंने बदतमीज कर लिया तो? जैसा करोगे वैसा आपको मिलेगा। आप अगर अच्छा हो आपको अच्छा मिलेगा, आप बुरे हो आपको बुरा मिलेगा। कुछ लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि Ranvir Shorey का divorce का रीजन ही यह है कि Ranvir Shorey को पता नहीं है कि लोगों से बिहेव कैसे करते हैं, उनके रूडनेस की वजह से वो जो है अकेले हैं आज के डेट पे। जैसे कि biggboss ott3 का सीजन फिनाले पे शहनाज गिल का एक वीएम आया उनके लिए, लेकिन उनके फैमिली से कोई नहीं आया। बाकी लोगों का सबका फैमिली से लोग आए थे, लेकिन Ranvir Shorey अकेले, उनका कोई फैमिली मेंबर नहीं था, कुछ नहीं था। इवन भी ये भी बोलते हुए देखा गया था शो के अंदर कि उनका जो बेटा है कुछ दिन उनके साथ रहता है और ज्यादा दिन उनके मम्मी के साथ रहता है। लेकिन तो Ranvir Shorey का ऐसा हाल कैसे हुआ। कुछ लोग बोलते हैं कि Ranvir Shorey का जो ये रूडनेस है, उनका जो ये बिहेवियर है, उनका जो ये बर्ताव है, उनका ही ये रीजन है कि उनके साथ divorce हुआ, उनके साथ कोई नहीं रहते। और उनके ऊपर एक सीरियस एलिगेशन भी है Pooja bhatt के साइड से, जो कि है फिजिकल वायलेंस के ऊपर। लेकिन इसमें आपको क्या कहना है, क्या आपको लगता है कि Ranvir Shorey इनोसेंट है या Ranvir Shorey में प्रॉब्लम है? क्या है आपका पॉइंट ऑफ व्यू, जरूर कमेंट करके बताना। एंड ऐसे ही News गॉसिप के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना। Bye bye for now.